इसके पिछले वीडियो में update and delete product function को क्रिएट किए थे। इस वीडियो में Add To Cart function को क्रिएट करेंगे और प्रोडक्ट को प्रोडक्ट कार्ड में दिखाएंगे। तो ये इसका डॉक्स है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इसके हेल्प से इसे क्रिएट करने वाले हैं। तो सबसे पहले प्रोडक्ट कार्ड में प्रोडक्ट को दिखाते हैं। तो यहाँ पे प्रोडक्ट को मैप करेंगे। तो प्रोडक्ट कार्ड में जाते हैं, कॉन्टैक्ट से प्रोडक्ट को लेते हैं और यहाँ पे प्रोडक्ट को मैप करा देंगे। तो इसमें से एक कार्ड को रखेंगे और सबको डिलीट कर देंगे और इस कार्ड को यूज करेंगे। तो इसे कॉपी करते हैं और यहाँ पे प्रोडक्ट को मैप करते हैं। तो प्रोडक्ट डॉट मैप और आइटम और इंडेक्स रहेगा और fat arrow curly bracket return और पैरेंथेसिस के अंदर इसे पास कर देंगे। तो यहाँ पे ये दो आ गया, क्योंकि हमारे डेटाबेस में दो प्रोडक्ट है तो दो प्रोडक्ट मैप हो गया। अब इसमें डेटा को चेंज कर देते हैं। ये वार्निंग आ रहा है तो यहाँ पे की देंगे इंडेक्स। तो यहाँ पे आइटम से title, price, description, image URL को डीस्ट्रक्चर किए। अब यहाँ पे चेंज कर देंगे इमेज यूआरएल, टाइटल, प्राइस, ये हो गया। तो यहाँ पे टाइटल आ गया, इमेज आ गया और ये प्राइस आ गया। अब इस बटन पे क्लिक करें तो यहाँ पे Add To Cart हो। तो यहाँ पे इस फंक्शन को क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले डिस्पैच का यूज़ करेंगे ताकि Add To Cart function को यूज कर सके। ये यूज डिस्पैच React रिडक्स से आएगा। तो यहाँ पे क्रिएट करते हैं const d dispatch equal to use dispatch, ये React रिडक्स से आएगा। यहाँ पे कार्ड आइटम्स को लेंगे यूज सेलेक्टर के हेल्प से और यूज सेलेक्टर में एक स्टेट होगा और स्टेट डॉट कार्ड जो रिडक्स में पास किए हैं। यहाँ पे यूज सेलेक्टर का यूज करेंगे const card items equal to use selector और इसमें स्टेट लेंगे और fat arrow state dot card, ये आपका कार्ड है। तो ये इस कार्ड को यहाँ पे एक्सेस कर रहे हैं। देन यहाँ पे Add To Cart function को क्रिएट करेंगे और यहाँ पे डिस्पैच मेथड का यूज करके Add To Cart function को यहाँ पे कॉल करेंगे। तो यहाँ पे फंक्शन को क्रिएट करते हैं, const add card equal to, और इसमें पैरामीटर्स रहेगा प्रोडक्ट, प्रोडक्ट को हमें ऐड करना है और डिस्पैच का यूज करेंगे और डिस्पैच के अंदर Add To Cart function को कॉल करेंगे और इसके अंदर प्रोडक्ट को ऐड करना है और हमें प्रोडक्ट को ऐड करना है तो इसके अंदर प्रोडक्ट दे देंगे, तो ये हो जाएगा। और ये Add To Cart function pass यहाँ पे क्रिएट किए थे तो यहाँ पे इसे यूज कर रहे हैं और एक टोस्ट दिखा देंगे, toast success add to cart, और इस Add To Cart को यहाँ पे कॉल कर देंगे इस बटन पे, ऑन क्लिक ये यहाँ पे कॉल हो गया। अब इसे यूज करेंगे तो यहाँ पे इसे कंसोल करते हैं तो ये कार्ड आइटम्स में आइटम्स दिखेंगे। तो यहाँ पे यूज करते हैं, इंस्पेक्ट करेंगे, कंसोल पे जाएंगे और इसे रिफ्रेश करेंगे और यहाँ पे ये प्रोडक्ट आ गया और इस पे क्लिक करेंगे Add To Cart, तो ये देखिए product card dot J S X twelfth में यहाँ पे कार्ड आइटम में स्टोर हो गया। तो आपका कार्ड आइटम में ये प्रोडक्ट स्टोर हो गया। अब यहाँ पे इसे दिखाना है नेव बार में, तो दिखाने के लिए क्या करेंगे, तो नेव बार में इसे दिखाना है तो कार्ड आइटम्स को लेंगे यूज सेलेक्टर से, तो इसे कॉपी करते हैं, नेव बार में जाते हैं और यहाँ पे यूज करेंगे और यूज सेलेक्टर इंपोर्ट करेंगे और इस कार्ड आइटम्स को यहाँ पे यूज करेंगे। ये डमी डेटा है तो करली ब्रैकेट लेंगे और कार्ड आइटम्स लेंगे, डॉट लेंथ कर देंगे। तो, तो यहाँ पे कार्ड आइटम्स का लेंथ पता चलेगा। जैसे Add To Cart करेंगे तो यहाँ पे Add To Cart 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, बट यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो ये चला जा रहा है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, लोकल स्टोरेज में स्टोर करेंगे ताकि यहाँ पे रिफ्रेश करें तो डेटा क्लियर ना हो। यहाँ पे यूज इफेक्ट का यूज करेंगे और लोकल स्टोरेज में कार्ड आइटम्स का जो भी डेटा है वो सेट कर देंगे। तो इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे प्रोडक्ट कार्ड में इसे कॉल करते हैं और यूज इफेक्ट को इंपोर्ट करते हैं। लोकल स्टोरेज में सेट आइटम कर रहे हैं कार्ड, लोकल स्टोरेज का नाम दिए कार्ड, और इस कार्ड आइटम का जो भी है वो स्ट्रिंग में स्टोर करा रहे हैं। तो जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे Add To Cart, तो ये जो Add To Cart का जो भी डेटा आ रहा है वो इसमें स्टोर हो रहा है और ये लोकल स्टोरेज में है। तो जब तक आप डिलीट नहीं करेंगे तो ये डिलीट नहीं होगा। कार्ड स्लाइस में जो इनिशियल स्टेट लिए थे वहाँ पे लोकल स्टोरेज से डेटा को ले लेंगे। तो लेने के लिए रिडक्स में जाएंगे और यहाँ पे इसे लेंगे। तो ऑब्जेक्ट में लेंगे तो जेएसएन डॉट पार्स और इसके अंदर local storage dot get item और कौन सा आइटम लेना है तो कार्ड का। तो यहाँ पे लोकल स्टोरेज का नाम हो गया और डबल क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। जब कार्ड आइटम्स में कोई आइटम नहीं रहेगा तो ये एम्प्टी एरे दिखेगा और जब आइटम आ जाएगा तो ये दिखेगा। तो इसे देखते हैं, यहाँ पे Add To Cart करेंगे तो ये ऐड हो गया और रिफ्रेश करेंगे तो ये अब ये डेटा नहीं जाएगा। जब तक आप डिलीट नहीं करेंगे तो ये डेटा नहीं हटेगा। जैसे Add To Cart किए टू, तो यहाँ पे काउंट हुआ टू और थ्री, तो इस तरह से ये वर्क कर रहा है। इस वीडियो में आपने प्रोडक्ट को गेट किया और Add To Cart function को क्रिएट किए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।